बच्चो में वैज्ञानिक सोच विक्सित करने और उन्हीं अंतरिक्ष विज्ञान से रूपरो कराने के लिए दुर्गजले के सेक्टर 6 आत्माना अंगलेश मीडियम स्कूल में अत्यादुलिक एस्ट्रोनॉमी लैप शुरू किया है लैप को इस तरह से बनाए गया है कि चात्र आकर शुक लगते हैं अलगे उसे और विज्ञान विशेशकर खगौल विज्ञान में रूची इसमें चात्र लेने लगे बतादे एक गौली अपिंटो के बारे में जुआननी के लिए चात्रो और अभिभावकों दोनों के लिए इसमान रूप से जग्यासा के साथ सभी इन प्रेक्टिकल्स को देख रहे थे और सभी की आखों का ये गेंद्र बन गया भिलाई के सेक्टर छे आत्मानन इंग्लिश मीडियम स्कूल में एस्ट्रो नॉमी लैब का घटर भिलाई महापौर नीरजपाल आयुकतर रोहित व्यास निक्या जिले का पहला और प्रदेश का तीसरा एस्ट्रो नॉमी लैब में अंतरिक्ष मॉजल टेलिसकोप सूरिग और चुंधर ग्रहन के गांकाजी मॉडल, प्रदेश्वन उद्देश्व के लिए विबिन प्रकार के टेलिसकोप, खागोल विग्यार के प्रतीक के चुत्र, स्टार चार्ट आधीश्वामिल है च्थाटर चात्राओ के लिए बहु विश्वेक अध्यन के लिए एक जोख फिम अप्रदान करेगा साथी उन्हें गहरी रूची के साथ फ्रिक्षा प्राप्त करने और बड़े सपने देखने के लिए यह सीखतेगा सेक्टर सिक्स सेजेस में एस्टो लैब का विखाटन हुआ है और इसमें कलेक्टर साब का विजन और कमिशनर हमारे रोहित व्यास सर का प्रयास है मोर सहर मोर विजन के तहट जो शहर की जिम्मेदार नागरिक हैं उनके द्वारा ये निर्मान किया गया है और ऐसा हम लोग की योजना है कि ये सभी सेजेस में इस तरह के खगोल शास्थ लैब हों ताकि बच्चों की जिग्यासाय शान्त हो सकें और विज्ञान के प्रति उनमें रूची बढ़ सकें अगल रहता है बच्चों को जानने का किताबों में उतना उनको डिटेल में जानकारी नहीं मिलती जिसे बाकी लैब होते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के आंत्रिक्ष को लेकर अगर एक लैब प्रयोक्षालागर रहेगी तो उनको वहां पे वहां नुसंधान करने के लिए खोज करने के लिए अपने विशे से से रिलेटेड एक तो उनकी जिग्यासा बराबर बनी रहेगी और उनको उसमें सुविधा भी होगी तो यह जो आज लैब का घटन हुआ है यहां के बच्चों को बहुत ज़्यादा इससे लाम मिलेगा